रेस्ट्रोज में मिलने वाली ये बहुत ही महंगी डिश बहुती टेस्टी बहुती इजिली बना सकते हैं आप अपने घर में और बहुती रीजनेबल प्राइस पे हमस एन पीटा प्रेट जो कि बहुती यमी होती है और बहुती महंगी मिलती है ये डिश चलिए बनाते हैं अ सबसे पहले हमस बनाना स्टार्ट करते हैं हमस के लिए हमें एक कप भीगे हुए सफेद चने चाहिए जिसको हम चिकपीस बोलते हैं अपने रिक्वाइड एमाउंट के हिसाब से पानी ढाल दीजे और उसे सीची लगा दीजे ये चिकपीस जो थे वो मैंने रात में न भीगो सुबह एक कप मैंने उसमें से ले लिए और यहां मैंने तिल लिया है और तिल को मैं अच्छे से सौटे कर लूँगी सौटे करने के वक्त यह जो तिल है जिनको सीसम सीट भी बोलते हैं यह थोड़े से फूल जाएंगे क्रिंकलिंग की आवाज आएगी और बहुती बढ़ बोल किये थे बहुत अच्छे से बोल हो जाने चाहिए इस चीज का हमें ध्यान रखना है यहां यह बोल हो चुके हैं मैंने एक मिक्सर ग्राइंडर जाल लिया है उसमें मैंने चीक पीज डाल लिये हैं और इसमें अब हम कुछ चीज़े डालेंगे जैसे की सबसे पहले ति चीज़ेऽ यह मैंने डाल लिया है अच्छे से रस नमक और लेसुन लेसुन बिलकुल और ऊपुशनल है अगर आप खाते हो तो डालें नहीं खाते हो तो ना डालें यहां अब मैं इसको अच्छे से मेक्स कर दोंगी और उसके बाद मैंने या तो चमच हंकड डाला है हंकड ही डालिएगा पानी नहीं होना चाहिए ये देखिए ये क्रीमी टेक्शर वाला हमारा हमस बिल्कुल तैयार है अब हमें क्या करना है? अब हमें इसको निकालना है बाहर एक ट्रे में जिसमें हमें इसको serve करना है serving dish में आप देख रहे हैं कितना easy है और ये इतना मेंगा बिकता है restaurant में इतना मेंगा कि मैं क्या बताओ because ये एक बहुती famous middle eastern dish है जो की बहुत जादा चलती है और इसको बनाना तो एक बच्चा भी बना सकता है यहां मैंने इसमें अच्छे से दो चमच olive oil उपर डाल दिया है बस इस चीज का दियान रखेगा olive oil is must olive oil से ही हमस बनता है उपर मैंने हलकी सी लान मिर्च रख दी है यहां मैंने अलोपीनोस डाल दिये है आप चाहो तो आप olives भी डाल सकते हो चाहो तो कुछ भी नहीं डाल सकते है और मैंने इसको गार्निश कर लिया है coriander leaves से और हमारा tasty tempting hummus बिलकुल तैयार है hummus is eaten throughout the western Asia and all the Arabs यह उनका बहुती फेवरिट डिश है तो हमस खाते किसके साथ है हमस खाते हैं पीटा ब्रट के साथ यहां मैंने लिया है एक चम्मच पिसी हुई चीनी और एक चम्मच मैंने लिया है इस्ट इंस्ट इस्ट और उसमें 40 ml वाटर डाला है अब इसको हम मिक्स करके पांच मिनट से साथ मिनट के लिए साइड बे रख देंगे तो अक्टिवेट इस्ट यहां मैंने लिया है एक कप मैदा आप चाहो तो आटा भी ले सकते हो या फिफ्टी-फिफ्टी रेशियो भी कल देंगे यहां बीश में मैंने एक वेल्डिक किया है और यह देखिए यह जो हमारा इस्ट है यह अक्टिवेट हो चुका है उपर न आपको फेन फेन दिखने लगेगी अब मैं क्या करूँगी अब मैं यह इस्ट इसमें डाल दूँगी और इस आटे को अच्छे से न मल लेंगे हम पहले हम इसको अच्छे से mix कर देंगे, बहुत अच्छे से mix कर दीजेगा ध्यान से और इसको अच्छे से एक dough के form में हमें तैयार करना है dough तैयार और मैंने यहाँ पे टोटल 80 ml water लिया है 40 ml मैंने एस अक्टिवेट करने के लिया था और 40 ml मैंने अब यहाँ पला है जहाँ भी hummus serve होता है वहाँ serve जो होता है वो पीटा bread के साथ ही होता है हमस और पीटा bread is like samosa and aloe ठीक है अब यह देखे पीटा bread जो है इसका जो आता है इसकी एक technique है इसको हमें pull and push की एक technique से करना है पहले मैंने देखिए इसे पुश किया फिर मैंने इसको अपनी तरफ खींच लिया और जो आपका पाम होता है उससे अच्छे से करना है यह करना बहुत जरूरी है वरना आपकी ब्रेड अच्छी नहीं बनेगी इस शीज का ध्यान रखिएगा पुल एंड पुश इस इस ती टिकनीक इसको कम से कम आपको 7-8 मिनट अच्छे से करना है बहुत अच्छे से यहां मैंने 3-4 मिनट कर लिया और अब मैं यहां पे डाल रही हूं इसके अंदर नमक और थोड़ा सा एप्रॉक्स 1 टेबल स्पून ओलिव ओल ठीक है पीटा ब्रे अच्छे से करव करके आप इसको अंदर स्क्वीज कर दीजाए आटे के अंदर बिल्कुल अच्छे से न मिला लीजे एंड एन अगें डू दी पुश अन पुल मेथर्ड टिकनीक जिससे इसमें स्ट्रेच बिल्टी आती है हम यह मेथर्ड जब करते हैं तो इसमें आटे मे आटा स्ट्रेचबल होगा हमारी ब्रेड उतनी ही सॉफ्ट फ्लाफी बनेगी तो यह हमें करना ही करना है एट लीज सेवन टू एट मिनिट्स अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और अगर आपको यह रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज इसको लाइक करिए और अपनी फैमिली के साथ शेयर करिए यह देखिए यह आटा बिल्कुल तयार हो गया है उपर कोई क्रैक्स नहीं है बिल्कुल सॉफ्ट आटा है अब हमें इसको प्रूफिंग के लिए रखना है मैंने यह बोल लिया है और अंदर हलका सा ओईल लगाया है और यह मैंने आटा रखके डो रखके इसको धग देंगे फॉर एप्रॉक्स वन आर वनार आफ्टर वनार यह देखिए यह जो है अपने साइस से डबल हो गया है जितना मैंने रखका था उसका डबल हो गया है अब हम यहाँ पे दूसरी टेकनीक करनी है नौक यानि कि हम इसे जोड से नौक करना है और इसमें जितनी भी एर थी हमें वो बहार निकाल लेनी है अब हम इसको वापस से बहार निकाल ल के बिल्कुल बढ़या से इसको एक लंबे रोल के फॉर्म में हम बना लेंगे और जितनी भी हमें पीटा ब्रेट बनानी है न उतने हम इसके पीसेज काट लेंगे कोशिश करिएगा इक्विल पीसेज हो तो अराम से बन जाएगी थोड़ा सा वीडियो जरूर लंबा हो रहा ह है बट मैं आपको सारी ट्रिप्स और टिक्नीक के साथ बता रही हूँ क्योंकि अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो फॉर्स टाइम में ही आपकी पीटा ब्रेट जो है वो बिल्कुल पर्फिक बनेगी एक पोशन मैंने निकाल लिया है और सारा पोशन खुला मत छोड़ि और कुछ मैं पीटा पॉकेट्स बनाऊंगी पीटा पॉकेट्स के लिए भी मैंने फलाफल तयार करके रखा है अगर आपको जानना है कैसे तो उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूगी यहां मैंने देखिए बटर पेपर पे हर एक जो ब्रेट जो मैंने तू थर्टी था उस पे रखा फॉर टेन टू फिफ्टीन मिनिट्स यहां यह देखिए फूलने लगा है और अब मैं इसको तवे पे भी फुला रही हूँ जैसे ही आप पिटा यह जो बेला है अपने पीटा ब्रेट इसको जैसे ही आप रखोगे ना बिकॉज यह इतना फ करूंगी हमस के साथ ऐसे ही जिप्स करके खाने के लिए ठीक है मैंने यहां पे सिजर का यूज किया है आप नाइफ का यूज कर सकते हैं पिजर का यूज कर सकते हैं किसी भी चीज का यूज कर सकते हैं जिससे आपके अच्छे से कट जाए यह ऐसे करना है बट मुझे आप प्रॉपर सिजर सही लगा तो मैंने उसी से कट कर लिया यह देखे मैंने यह ट्राइंगल नाचोस की तरह इसको कट कर लिया है और यह हमारी पीटा ब्रेट विट हमस बिल्कुल तयार है अच्छा अब हम पीटा पॉकट पे आते हैं यह देखे यह पॉकट हमने बीश में से काटा पीटा ब्रेट और यह ऐसे पीटा पॉकट बन जाती है अब हम इसमें क्या करेंगे इसमें हमस बनाया है न हम उसको अच्छे से लगा लेंगे आप इसमें mayonnaise भी लगा सकते हो आप इसमें कोई भी और extra इसमें कोई भी और dip लगा यूज़ कर सकते हो बट मैंने यहाँ पर उपर सिर्फ हमस का यूज़ किया है और इसके बाद मैं यहाँ पर डाल दूँगी फलाफल कबाब बनाने की जो भी recipe है वो मैं description box में डाल दूँग and tomato and carrot इसको मैं अच्छे से कर लूँ फिल और यहाँ पर मैंने एक चीज और रखा है वो की है अलपीनोज ठीक है मैं को अलपीनोज बहुत पसंदे असलिए मैं अलपीनोज हर जगा डाल देती हूँ और उपर मैंने इसको dressing कर लिया है मयोनी से यह बिलकुल optional है आप चाहें तो करें आप चाहें तो ना करें totally up to you and trust me it's look amazing, tempting and खाने में तो उफ very yummy बहुत ही अच्छा लगता है अब आप समझ सकते हैं कि यह dish इतनी महंगी मिलती क्यों है क्योंकि यह होती yummy है और थोड़ा सा generally आपको हर जगे नहीं मिलती इस दिये तो यह चाहें आप पीटा nacho style से काच के खाएं या पीटा pocket बना के बहुत ही yummy बनेगी